Hi guys, welcome to creating wealth. तो एक बार जिंदाल स्टेनलेस के भी जो है Results देख लेते हैं कैसे आते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे इस क्वार्टर के अंदर करीब करीब आप देखेंगे तो पैंसठ सौ बयासी करोड़ के आसपास की जो है इनकम होती हुई दिख रही है, जो कि प्रीवियस क्वार्टर और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर दोनों से जो है शानदार आती हुई दिखी है। और यहाँ पे साथ ही साथ अगर प्रॉफिट की अगर बात करें कि प्रॉफिट कैसा आया है, तो प्रॉफिट में भी जो है ज़बरदस्त जो है ग्रोथ देखने को मिल रही है। आपके सामने जो है मैं प्रॉफिट भी रखता हूँ, तो प्रॉफिट आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं सात सौ उनचास करोड़ का जो है प्रॉफिट भी है, जो कि प्रीवियस क्वार्टर से भी जो है अच्छा खासा जंप है। और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर से देखेंगे तो एक मल्टीफोल्ड प्रॉफिट जो है कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। यहाँ पे सेम जो है सिचुएशन देखने को मिल रही है। आप देखेंगे इनकम के अंदर, तो इनकम के अंदर भी एक अच्छा खासा रिवाइवल है, देख सकते हैं इक्कीस हज़ार दो सौ उन्यासी के आसपास जो इनकम होती हुई दिख रही है, जबकि previous F Y twenty one के अंदर जो है बारह हज़ार दो सौ उनतीस करोड़ की थी। और प्रॉफिट तो मल्टीफोल्ड है, प्रॉफिट में तो जंप बहुत ही सॉलिड है। चार सौ उन्नीस करोड़ के सामने जो है प्रॉफिट आता हुआ दिख रहा है उन्नीस सौ नौ करोड़ का। तो रिजल्ट बहुत ही शानदार है। स्टॉक ने हालांकि अभी इतनी लीड ली नहीं है, ज़्यादा अपसाइड स्टॉक के अंदर देखने को मिली नहीं है। इसके दो रीज़न हो सकते हैं बेसिकली, या तो हो सकता है कि ये जितना भी प्रॉफिट आया है या तो ये इतना सस्टेनेबल है नहीं आने वाले टाइम के लिए, ये भी बात हो सकती है। या ये हो सकता है कि कहीं ना कहीं अब आने वाले टाइम में जो है स्टॉक धीरे धीरे करके जो है तेज़ी का माहौल बनाता हुआ नजर आए, क्योंकि ऑप्टिमिस्टिक रिजल्ट है, शानदार रिजल्ट है अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं। और यहाँ पे मैं एक बार आपके सामने चार्ट पैटर्न रखूँ तो चार्ट पैटर्न देखेंगे तो एक अच्छी खासी जो है इसमें अपसाइड ऊपर की जो है बनी हुई है। वन ईयर का अगर रिटर्न देखा जाए तो करीब हंड्रेड परसेंट के आसपास का है। रिटर्न ज़्यादा होना चाहिए दो सौ पच्चीस रुपये तक। हालांकि ये स्टॉक गया है प्रीवियस वाले रिजल्ट में, जब इसके जब रिजल्ट आए थे तब कहीं जाके थोड़ा बहुत इसके अंदर मोमेंटम आया था। अब क्या दोबारा से ये मोमेंटम गेन करेगा या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। नीचे जो सपोर्ट जो काम कर रहा है वो काम कर रहा है एक सौ अस्सी रुपये का, मतलब एक सौ अस्सी रुपये का सपोर्ट अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है देखा जाए तो। और यहाँ पे अगर बात करें तो ये वन एट्टी रुपीज़ या वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास जो है आपको ये सपोर्ट जो लेवल है इसको जो है कहीं ना कहीं वन सेवेंटी फाइव या वन सेवेंटी के आसपास जो है इसको स्टॉप लॉस मान के, क्योंकि रिजल्ट अब की बार भी अच्छे आए हैं तो पॉसिबिलिटी अब तो कहीं ना कहीं लग रही है कि अब कहीं ना कहीं जो है इसके अंदर एक मोमेंटम बनता हुआ दिख सकता है। बिल्कुल इसके अंदर जो है मेरे हिसाब से जो है एक फ्रेश बाइंग की जा सकती है इनिशिएट, और इसको बिल्कुल होल्ड करके रखा जा सकता है। पॉसिबिलिटी आगे जो है बढ़िया काम करता हुआ जो स्टॉक दिखे, जिस तरीके के नंबर तो बहुत ही शानदार है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, तो बढ़ना तो चाहिए, ग्रोथ तो बिल्कुल जो है पॉसिबल है। तो देखते हैं स्टॉक जो है कब निकलता हुआ दिखेगा आने वाले टाइम में। अपना भी एनालिसिस हालांकि एक बार जरूर कर लें और उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। Thank you.